हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं मीनू श्रीवास्तव और आज हम डिस्कस करेंगे बायोलॉजी में ट्वेल्थ क्लास का first chapter reproduction and organism. Reproduction and organism में आप लोगों के जो एनसीईआरटी में जो फर्स्ट टॉपिक है वो है लाइफ स्पान के बारे में। रिप्रोडक्शन अगर हम बात करें तो रिप्रोडक्शन एक फेज होती है जो कि लाइफ स्पान के ड्यूरेशन में डेवलप होती है, ठीक है। तो इसीलिए सबसे पहले हम लाइफ स्पान को डिसाइड कर लेते हैं, then what is the life span, then फिर हम फाइनली फिर रिप्रोडक्शन मोड पे आएंगे, क्योंकि बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि यहाँ पर नाम आप रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म दे रहे हैं और यहाँ पर हम जो है लाइफ स्पान की बात करने लग जाते हैं। तो लाइफ स्पान के अंदर यहाँ पर हम जो है अलग रिप्रोडक्शन एक फेज है और फिर हम जब उस फेज के बारे में पढ़ेंगे तब हम उसको डिस्क्रिप्टिव वे में लेंगे। तो चलिए हम बात कर लेते हैं लाइफ स्पान की। लाइफ और स्पान यानी पूरी लाइफ का ड्यूरेशन। अगर हम किसी भी लिविंग सिस्टम के लाइफ ड्यूरेशन के बारे में बात करें तो सबसे पहले वो क्या लेता है, बर्थ, यानी वो जन्म लेता है। उसके बाद वो क्या करेगा, फिर वो एक जुवेनाइल फेज यानी कि अपनी रिप्रोडक्टिव मैच्योरिटी से पहले की स्टेज पर आता है, ठीक है। जुवेनाइल फेज के बाद वो रिप्रोडक्टिव फेज पे आता है और रिप्रोडक्टिव फेज में वो उस उसकी बॉडी में जो चेंजेस हुए हैं, यानी कि जो उसकी बॉडी में गैमेट्स फॉर्मेशन वाला जो प्रोसेस हुआ है उसके थ्रू वो अपने एग्जिस्टेंस को आगे बढ़ाता है through the development, through, through the producing offspring, यानी ऑफ स्प्रिंग को प्रोड्यूस करके वो आगे बढ़ाता है अपनी स्पीसीज को की पॉपुलेशन को। उसके बाद जब रिप्रोडक्टिव फेज कंप्लीट हो जाती है देन डेथ, सॉरी सेनेसेंस आता है और फिर डेथ कंप्लीट होती है, ठीक है। तो लाइफ स्पान यानी कि आपके बर्थ से लेके आपकी डेथ तक का जो पूरा ड्यूरेशन है वही आपका लाइफ स्पान है और वही चीज मैंने यहाँ लिखी है, the period from birth to the natural death of an organism. यहाँ पर हम नेचुरल डेथ वर्ड को जरूर इंक्लूड करेंगे क्योंकि वही उसका पूरा लाइफ स्पान में इंक्लूड किया जाता है, ठीक है। तो लाइफ स्पान में हमारा बर्थ से लेके जो है नेचुरल डेथ तक का जो है पूरा ड्यूरेशन हम इंक्लूड करते हैं। एक लाइफ स्पान जो है यहाँ पर मैंने कुछ एग्जाम्पल्स लिखे हुए हैं, जैसे यहाँ पर काऊ का एग्जाम्पल है कि 26 ईयर, कई बुक में आपको 20 से 25 ईयर्स भी मिलेगा। उसके बाद जैसे पैरट है उसमें 140 ईयर्स का आपको ड्यूरेशन मिलता है, उसकी लाइफ काफ़ी ज़्यादा होती है। टॉर्टोइज में भी अबव 100 ईयर्स होती है। बैनियन ट्री यानी कि जो बरगद का पेड़ है वो जो है आपका 300 से 500 साल जो होता है उसका ईयर्स होता है। हॉर्स की जो है एज करीबन पाँच पचास साल तक होती है। तो हर किसी का जो ड्यूरेशन है वो अलग अलग होता है, हर किसी का लाइफ स्पान अलग अलग होता है। वन मोर थिंग मैं आपको कन्वे करना चाह रही हूँ कि मेरे जो लेक्चर्स आएँगे वो आपको दोनों लैंग्वेजेस में मिलेंगे। यहाँ पर हम बाईलिंगुअल लैंग्वेज मतलब कि इंग्लिश प्लस हिंदी बता रहे हैं, ताकि हिंदी मीडियम जो स्टूडेंट्स हैं, मतलब कि जिनमें चल तो एनसीईआरटी बुक रही है लेकिन वो हिंदी से उनका टच अच्छा है तो वो भी उसको प्रॉफिट, उसका, उसको बेनिफिटेड हो सकते हैं। लेकिन कुछ बच्चे जिनको प्योरली इंग्लिश लैंग्वेज की आदत है वो भी जो है उससे बेनिफिट हो सकते हैं। तो उसमें मैं लेक्चर्स आपको दोनों लैंग्वेज में अपलोड करूँगी, bilingual and English. So don't get confuse कि जो है आ, जो है दोनों तरीके के लेक्चर्स आ रहे हैं, मैं सारे लेक्चर्स आपको दोनों ही लैंग्वेजेस में डालूँगी, ठीक है। अब यहाँ पर अगर अपन एक लाइफ स्पान का डिवीजन देखें तो फर्स्ट हम कह रहे हैं बर्थ, भाई बर्थ हुआ है, उसके बाद जुवेनाइल फेज है। जुवेनाइल फेज के अंदर एक पर्सन रिप्रोडक्टिव मैच्योरिटी से आने से पहले उसकी बॉडी प्रिपेयर होती है, ठीक है। उसकी बॉडी में कुछ चेंजेस डेवलप होते हैं जो कि उसको रिप्रोडक्शन के लिए प्रिपेयर करता है। तो जुवेनाइल फेज में एक कह सकते हैं कि प्रिपरेटरी फेज है रिप्रोडक्टिव फेज के लिए, ठीक है। और यहाँ पर ये कह सकते हैं कि एक इनिशियल फेज हम बोल सकते हैं, या it is a intermediate phase between the birth and reproductive phase, यानी कि ये बर्थ और रिप्रोडक्टिव फेज के बीच की ड्यूरेशन है। उसके बाद थर्ड है रिप्रोडक्टिव फेज, जिसके अंदर किसी कोई भी लिविंग सिस्टम रिप्रोडक्शन करता है, ठीक है। और वो रिप्रोडक्शन फेज हर लिविंग सिस्टम की अलग-अलग होती है, हर स्पीसीज की अलग-अलग होती है, ठीक है। उसके बाद फोर्थ होता है सेनेसेंस। सेनेसेंस मीन्स बुढ़ापा, और अगर आप इसको सिंपल लैंग्वेज में बोलना चाहें तो इट्स ए एजिंग, ठीक है। एजिंग मतलब बुढ़ापा, यानी कि अभी आपकी बॉडी जो है रिप्रोडक्टिव फेज से क्रॉस कर गई है और अब आपकी सेल्स के अंदर कहीं ना कहीं जो है डिग्रेडेशन शुरू हो चुका है और आप जो है एजिंग यानी बुढ़ापे की तरफ बढ़ रहे हैं। Then finally the fifth stage is the death, और फाइनली आप किसकी तरफ बढ़ते हैं और फाइनली आपका लाइफ स्पान कंप्लीट होता है डेथ से, ठीक है। तो अगर हम बात करें कि बर्थ से लेकर डेथ तक का जो ड्यूरेशन है वो लाइफ स्पान है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि रिप्रोडक्शन, जो अब आपके इस चैप्टर के अंदर हमें किसकी बात करनी है, रिप्रोडक्शन की। अगर हम ये कहें कि व्हाट इज द रिप्रोडक्शन, आपके दिमाग में सबसे पहले वही आएगा। सबसे पहले जो है ये मैं आपको कहूँगी कि एनसीईआरटी की एक एक लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है और मैंने जो डेफिनेशंस ली हैं वो प्योरली एनसीईआरटी से ही उठाई हैं। मैक्सिमम डेफिनेशंस को मैं एनसीईआरटी से ही लूँगी, क्योंकि अगर आप एनसीईआरटी की लैंग्वेज ट्वेल्थ बेसिस पे भी लिखेंगे और अगर उसको ढंग से रीड आउट करेंगे तो आपके काफ़ी सारे एमसीक्यूज पैटर्न के क्वेश्चंस आपको यहीं से मिल जाएँगे, ठीक है। उसमें और उसमें जो भी एडिशन होगा वो हम यहाँ पर देख लेंगे। चलिए एक और चीज़ कि रिप्रोडक्शन से पहले यहाँ पर मैं आपको एक और चीज़, एक थोड़ी सी जस्ट फॉर इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है कि लाइफ स्पान जो होता है, हमने कहा कि हर हर लिविंग सिस्टम का अलग-अलग है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर एक जो है बहुत सारे ऐसे लिविंग सिस्टम है जिनका लाइफ स्पान बड़ा सा ट्रेजिक टाइप का होता है, या कह सकते हैं कि वो सिर्फ रिप्रोडक्शन के लिए इस दुनिया में आए हुए हैं, जिसमें से है एक मे फ्लाई, इसे वन डे फ्लाई भी कहते हैं, वन डे मॉस्किटो भी कहते हैं, वन डे फ्लाई भी बोलते हैं, और इसका ड्यूरेशन होता है वन डे यानी कि 24 आवर्स, यानी कि शॉर्टेस्ट लाइफ स्पान का पार्ट है, ठीक है। इसके बाद हम ये कहना चाहेंगे कि अब हम बात कर लेते हैं रिप्रोडक्शन की। तो रिप्रोडक्शन जो है वो एक बायोलॉजिकल प्रोसेस है। It is a biological process in which an organism give rise to young one, ठीक है। और उस यंग वन को हम क्या बोलते हैं? ऑफस्प्रिंग। उस यंग वन को हम क्या बोलते हैं? ऑफस्प्रिंग, ठीक है। सिमिलर टू इटसेल्फ, ठीक, यानी कि एक बायोलॉजिकल प्रोसेस है जिसमें कोई भी जो है कोई भी ऑर्गेनिज्म अपने यंग वन को बर्थ करता है और इस प्रोसेस में वो जो यंग वन है उसको हम बोलते हैं ऑफस्प्रिंग, और वो ऑफस्प्रिंग सिमिलर हो सकता है, उसके जैसा हो सकता है और थोड़ी सी वैरायटी लिए हुए भी रहता है, जिसमें अभी हम बात करेंगे जिसमें जो है आपका ए सेक्सुअल और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जो है किसमें सिमिलर होता है या किसमें डिसिमिलर होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारा रिप्रोडक्शन है वो एक बायोलॉजिकल प्रोसेस है जिसमें कोई भी ऑर्गेनिज्म अपने यंग वन को जनरेट करता है, अपने ऑफस्प्रिंग को डेवलप करता है। यहाँ पर जो ऑफस्प्रिंग है वो ग्रो करता है, मेच्योर होता है and in turn produce new offspring. अब वो ऑफस्प्रिंग वापस से उसी ड्यूरेशन में जाएगा, उन्हीं फेजेस में जाएगा, birth, juvenile phase, reproductive phase, senescence and death. और उस ड्यूरेशन में वो रिप्रोडक्टिव फेज में क्या जनरेट करेगा? एक नए ऑफस्प्रिंग को। तो उससे क्या होगा, उसकी स्पीसीज की जो पॉपुलेशन है वो मेंटेन रहेगी, ठीक है। Reproduction enable the continuity of the species generation after generation. तो रिप्रोडक्शन एक तरीके का क्या है? रिप्रोडक्शन उस स्पीसीज को मेंटेन करने का तरीका है जनरेशन टू जनरेशन, ठीक है। अगर हम बात करें कि कोई भी लिविंग सिस्टम रिप्रोड्यूस कैसे करता है या क्यों करता है, तो यहाँ पर जो है आ, उसके हैबिटेट पे काफी कुछ डिपेंड करता है कि वो किस तरीके का रिप्रोडक्शन करेगा, ठीक है। अगर हम ये कहें कि रिप्रोडक्शन दो तरीके के हैं, नॉर्मल तरीके से हम कहें कि reproduction is of two type, asexual reproduction and sexual reproduction, ठीक है। यहाँ पर हम कहें कि रिप्रोडक्शन के दो टाइप हैं, ए सेक्सुअल, अभी हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन मैं आपको कुछ बात सिर्फ जो एनसीईआरटी की लाइन है वो कन्वे करना चाह रही हूँ। Asexual reproduction and sexual reproduction. लेकिन किसी भी लिविंग सिस्टम में किस तरीके का रिप्रोडक्शन होगा ये डिपेंड करता है उसके कुछ चीज़ों पे, जैसे उसके हैबिटेट पे, उसकी इंटरनल फिजियोलॉजी पे और कुछ अलग तरीके के फैक्टर्स पे कि जो है जिससे वो रिप्रोड्यूस कर सकता है। तो there are so many factors जिससे वो रिप्रोड्यूस कर सकता है, और वो कौन-कौन से हैं, जैसे habitat, factors responsible which type of the reproduction will takes place. ये कौन से फैक्टर हैं कि कौन से टाइप का रिप्रोडक्शन होगा। एक तो हैबिटेट, दूसरा इंटरनल फिजियोलॉजी, भाई वो इंटरनल फिजियोलॉजी मतलब कि वो सिंगल सेल्ड है, मल्टी सेल्ड है, कैसा, internal physiology and other factors, ठीक है। ये एनसीईआरटी की लाइन है, इसलिए मैंने यहाँ सोचा कि आपको बताना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर जो है हमारे पास रिप्रोडक्शन का हमने अभी इनिशियल फेज देख लिया। अब हम बात कर लेते हैं फटाफट से कि क्या-क्या रिप्रोडक्शन के फंक्शंस होते हैं और यहाँ पर उसके क्या-क्या टाइप्स होते हैं, और वो सारे टाइप्स हम फटाफट से देख लेते हैं। Now we come to the next part. Here we will discuss the function of the reproduction. Okay, function of the reproduction में सबसे पहले जो फंक्शन है वो है किसी भी लिविंग सिस्टम का एग्जिस्टेंस मेंटेन करना। रिप्रोडक्शन के थ्रू हम किसी भी लिविंग सिस्टम का एग्जिस्टेंस मेंटेन करते हैं, ठीक है। सेकंड, कंटिन्यूटी ऑफ स्पीसीज। अगर रिप्रोडक्शन हो रहा है, यहाँ पर आर डॉट जो मैंने लिखा है वो रिप्रोडक्शन को ही रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। वो वर्ड बड़ा हो रहा था तो मैंने छोटे में इस तरह से लिख दिया, आप पूरा लिख सकते हैं। कंटिन्यूटी ऑफ स्पीसीज, रिप्रोडक्शन किसी भी स्पीसीज के मेंटेनेंस के लिए ज़रूरी होता है, यानी कि अगर कोई लिविंग सिस्टम जो है वो, अ, ज-, अ, जिसकी डेथ हो रही है तो उसको कंपनसेट करने के लिए हम ये कह सकते हैं, जैसे हम सब्स्टिट्यूशन भी पढ़ेंगे तो उसको सब्स्टिट्यूट करने के लिए नया ऑफस्प्रिंग आता है, तो मेंटेन रहता है लिविंग सिस्टम, ठीक है। पॉपुलेशन, पॉपुलेशन को रेगुलेट करने के लिए कि कौन किस नए जो है रेगुलेशन, जैसे नए बॉर्न का, एडोलेसेंस, अडल्ट एज और ओल्ड पर्सन, इनको मेंटेन करने के लिए, इस तरीके की चीज़ों को रेगुलेट करने के लिए, पॉपुलेशन को मेंटेन करने के लिए रिप्रोडक्शन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सब्स्टिट्यूशन, जैसे मैंने अभी बताया कि रिप्रोडक्शन के अंदर सब्स्टिट्यूशन ज़रूरी है, यानी कि रिप्रोडक्शन के थ्रू सब्स्टिट्यूशन होता है किसी पॉपुलेशन में। जैसे कोई डेथ हो गई है तो उसको सब्स्टिट्यूट करने के लिए कोई नया ऑफस्प्रिंग आता है, उसको सब्स्टिट्यूट करने के लिए, ताकि किसी भी पॉपुलेशन को या स्पीसीज की जो, अ, नंबर्स हैं, काउंट नंबर, वो मेंटेन रहे। Now come to the types of reproduction. हमने कहा कि रिप्रोडक्शन दो टाइप के हैं, asexual reproduction and sexual reproduction. अभी हम डिस्कस करते हैं Asexual Reproduction। Asexual Reproduction में in this method is single individual, यानी जो पेरेंट है वो कैपेबल होता है प्रोड्यूसिंग द ऑफस्प्रिंग, यानी कि जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है इसमें दो पेरेंट सेल की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, केवल एक ही पेरेंट सेल जो होता है उसकी रिक्वायरमेंट हमें होती है। और यहाँ पर जो एक पेरेंट सेल है वो ही क्या करेगी, अपना एक नया यंग वन या नया ऑफस्प्रिंग जनरेट करती है। इसका मतलब जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है वो वन पेरेंट रिप्रोडक्शन भी हम कह सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर जो, अ, क्लो-, यहाँ पर क्या होता है, जो ऑफस्प्रिंग बनता है वो क्लोन होता है। क्लोन मीन्स एग्जैक्ट कॉपी अपने पेरेंट की या जेरोक्स कॉपी बनता है, क्योंकि यहाँ पर कैरेक्टरिस्टिक्स की मिक्सिंग नहीं होती है। क्यों? क्योंकि एक ही पेरेंट सेल है, वही अपने अंदर डिवीजन करके जो है नया जनरेट कर दे रहा है। तो यहाँ पर जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है इसके अंदर क्लोन डेवलप होता है और क्लोन से ही यहाँ पर जो है ए क्लोन जो होता है वो एग्जैक्ट जेनेटिकली और मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर होता है पेरेंट सेल के, ठीक है। यहाँ पर मैंने क्लोन को डिफाइन भी किया है, individual which is similar as morphologically and genetically as with the parent cell, ठीक है। यानी कि कोई भी इंडिविजुअल जो है वो अगर पेरेंट सेल का बिल्कुल हूबहू कॉपी है जेनेटिकली या मॉर्फोलॉजिकली, वो क्या हो जाएगा आपका पेरेंट सेल, वो क्लोन हो जाएगा। रिप्रोडक्शन जो होगा जनरली वो आपको सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म में देखने को मिलता है, यानी कि अगर हम ये कहें कि सबसे ईजीएस्ट वे है रिप्रोडक्शन का, तो जो बहुत, अ, लेस कॉम्प्लिकेटेड या सिंपलेस्ट टाइप के ऑर्गेनिज्म होते हैं उनमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन हमें देखने को मिलता है। यहाँ पर अब हम बात कर लेते हैं टाइप्स ऑफ रिप्रोडक्शन की, जिसमें हम बहुत तरीके के टाइप्स देखेंगे, जैसे आपका फिशन है, बडिंग है, कोनिडिया फॉर्मेशन है, वो सब हम देखेंगे। लेकिन यहाँ पर हम सबसे पहले बात करते हैं फिशन की। फिशन मतलब होता है टूटना या बॉडी का जो है डिवाइड होना, ठीक है। तो इनमें ऑफ स्प्रिंग, अ, द, अ, एक मिनट, द, अ, एक मिनट, यहाँ पर जो है पेरेंट डिवाइड, इसमें ऑफ स्प्रिंग नहीं पेरेंट डिवाइड आएगा, sorry, parent divides into two और मोर पार्ट्स, ठीक है। यानी कि यहाँ पर पेरेंट्स, अ, पेरेंट सेल या पेरेंट सेल भी लिख सकते हो, पेरेंट भी लिख सकते हो, पूरा लिख लीजिए पेरेंट सेल, है ना, पेरेंट सेल डिवाइड, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाता है, फिशन मतलब कि जो पेरेंट सेल है वो दो या दो से ज्यादा पार्ट्स में टूट जाती है और इसे हम बोलते हैं फिशन। अगर दो पार्ट्स में टूट रही है या दो, दो से ज्यादा पार्ट्स में टूट रही है, उस बेसिस पे हम फिशन को डिवाइड करते हैं binary fission, and later on we will discuss the multiple fission also. Okay, I have written, I will written here, right here that multiple fission. Okay, तो यहाँ पर क्या है कि बाइनरी फिशन जो है, बाइनरी मीन्स होता है टू, यानी कि जो सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म है वो दो इक्वल हाफ्स में या दो हाफ्स में टूट जाता है और हर हाफ ग्रो होके अडल्ट में कन्वर्ट हो जाता है। जैसे आप लोगों के एनसीईआरटी की बुक में एक अमीबा का डायग्राम भी बना हुआ है, ये मैं आपको बता देती हूँ। देखिए यहाँ पर ये इस तरीके का एक डायग्राम बना हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ये बाइनरी फिशन का ही एक टाइप है। बाइनरी फिशन को हम तीन टाइप्स में पढ़ते हैं, यानी कि एक तो irregular, irregular type, second longitudinal type and third transverse type, ठीक है। इरेगुलर वर्जन में यानी कि जो इरेगुलर ऑर्गेनिज्म है उनमें बाइनरी फिशन अगर मिलता है तो उसमें अमीबा एक सही टाइप बनता है। जो युगलिना है, युगलिना के अंदर जो डिवीजन है वो लॉन्गिट्यूड डिवीजन होता है। देखिए ये अगर हम बात करें तो ये युगलिना है, ठीक है। युगलिना के अंदर जो बॉडी में डिवीजन होगा वो इस तरीके से ये यहाँ पर ये टूटता जाएगा ना, पहले तो ये इस तरीके रहता है और फिर ये धीरे धीरे यहाँ पर एक ट्रांसफर ग्रुप बन, एक जो है लॉन्गिट्यूडनल ग्रुप बनती जाती है और ये फाइनली इस तरीके का जो है लिविंग सिस्टम बन जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर जो लॉन्गिट्यूडनल डिवीजन है वो किसके अंदर हो रहा है, यूग्लिना के अंदर। ट्रांसवर्स डिवीजन जो है आपका पैरामीशियम में, ये पैरामीशियम होता है। पैरामीशियम के अंदर अगर हम बात करें तो इसमें लॉन्गिट्यूड, सॉरी ट्रांसवर्स डिवीजन होता है, इस तरीके का ट्रांसवर्स डिवीजन, और फिर फाइनली ये दोनों जो है पार्ट ग्रो करके और एक नया अमीबा बना लेते हैं। ठीक है, अमीबा को अगर हम देखें, नया पैरामीशियम बना लेते हैं, सॉरी, ठीक है, यहाँ पर जो इर्रेगुलर टाइप है, इर्रेगुलर में है अमीबा। अमीबा सबसे पहले हम कहते हैं कि यहाँ पर इसकी बॉडी बिल्कुल इर्रेगुलर शेप है। तो सबसे पहले जैसे आप लोगों के इसमें डायग्राम में है कि पहले वो अपनी बॉडी को थोड़ा सा स्टेशनरी करता है और फिर कंस्ट्रिक्टेड हो जाता है, और ये जो न्यूक्लियस है, ये न्यूक्लियस इस तरीके से भी जो है आ, कह सकते हैं कि स्ट्रेच्ड हो जाता है। ठीक है, अब यहाँ पर ये जो न्यूक्लियस है जैसे ये आप लोगों के डायग्राम में बना हुआ है, और ये फाइनली यहाँ पर इस तरीके का ग्रूव बन के और ये ये यहाँ पर दो में स्प्लिटिंग हो जाती है और दोनों ही नए एडल्ट को ग्रो करते हैं। ठीक है, अब हम डिस्कस कर लेते हैं मल्टीपल फिशन के बारे में। Now come to the next part, that is the multiple fission. Multiple fission के अंदर जैसे हमने देखा कि बाइनरी फिशन में दो हाफ्स में बढ़ता है, लेकिन मल्टीपल फिशन के अंदर जो ऑर्गेनिज्म होता है, जो सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म होता है, वो मैनी ऑफस्प्रिंग्स में डिवाइड होता है। जैसे जैसे जनरली जो प्लाज्मोडियम है which is the malarial parasite, वो हमारी बॉडी में इस तरीके से जब डिवाइड होता है तो वो अपने अंदर मल्टीपल फिशंस में डिवाइड होता है, यानी कि वो बहुत सारे नंबर्स बना लेता है और जब इसकी बॉडी बर्स्ट होती है तो ये सारे प्लाज्मोडियम रिलीज कर देता है। ठीक है, उसके बाद हम बात कर तो मल्टीपल फिशन जनरली उन लिविंग सिस्टम्स में होता है जो कि पैरासिटिज्म शो करते हैं। यहाँ पर बडिंग की हम बात कर लेते हैं। बडिंग क्या होता है? एक स्मॉल आउटग्रोथ होती है जो कि ऑर्गेनिज्म के बॉडी से बाहर लगती है, लेकिन बड मतलब बाहर की तरफ प्रोजेक्टेड होना ही नहीं होता, क्योंकि अभी हम बडिंग के दो टाइप पढ़ेंगे, एक्सोजिनस बडिंग और एंडोजिनस बडिंग। तो यहाँ पर बडिंग मतलब ये है कि बॉडी से ही कुछ आउटग्रोथ्स निकल रही हैं और वो या तो आउटग्रोथ्स अंदर की तरफ निकल रही हैं या बाहर की तरफ निकल रही हैं। ठीक है, दोनों ही तरीके से हो सकती हैं और ये दोनों जब हो तब यहाँ पर वो बड जो होती है वो सेपरेट होती है पेरेंट सेल से और वो मैच्योर हो जाती है नए लिविंग ऑर्गेनिज्म में। यहाँ पर अगर हम बात करें तो फर्स्ट बडिंग होती है एक्सोजीनस बडिंग, जो कि हमने हाइड्रा में देख रखी है। अगर मैं हाइड्रा का डायग्राम यहाँ ड्रॉ करूँ तो हाइड्रा के इसमें ये जो है सबस्ट्रेटम से ये इस तरीके से यहाँ पर उसमें सीलेंट्रे ये इस तरीके का अब यहाँ पर ये जो बड होती है ये धीरे धीरे जो आउटग्रोथ है बढ़ती जाएगी और फाइनली ये यहाँ से डिटैच हो जाएगी, ठीक है। अगर इस तरीके की बडिंग बॉडी से बाहर दिख रही है तो ये एक्सोजीनस बडिंग होती है, लेकिन अगर एंडोजीनस बडिंग है यानी कि बडिंग फॉर्मेशन बॉडी के अंदर हो रहा है तो उसे एंडोजीनस बडिंग या इंटरनल बडिंग के नाम से हम बोलते हैं। इसका ब-, सबसे अच्छा एग्जाम्पल है पॉरीफेरा ग्रुप का जो मेंबर होता है, ये किसका मेंबर है? पॉरीफेरा ग्रुप का। उसको मैं यहाँ लिख देती हूँ, it is a member of Porifera group, ठीक है। ये पॉरीफेरा ग्रुप का मेंबर है और इसके अंदर जो एग्जाम्पल है वो है स्पॉन्जिला, जो कि एक फ्रेश वाटर स्पॉन्ज है, ठीक है। फ्रेश वाटर स्पॉन्ज, ये ध्यान रखिएगा आप, ठीक है। अब यहाँ पर इसके एंडोजीनस बडिंग को हम बोलते हैं जेम्यूल फॉर्मेशन। ये जो बडिंग होती है ये यहाँ पे मैंने इसकी बॉडी के अंदर ऐसे बॉडी के बाहर जो है एक जिलेटिनस कवरिंग हो जाती है और बॉडी के इंटरनल साइड्स पे जेम्यूल्स बनते हैं, यानी कि एंडोजीनस बडिंग्स बनती हैं। जो यहाँ पर जिलेटिनस कवरिंग है उनको कुछ स्पेसिफिक सेल्स घेर के रखती हैं, जिनको आपके एनसीईआरटी में भी नोटिस लिखा गया है, वो है आर्कियोसाइट सेल्स, आर्कियोसाइट सेल्स, ठीक है। और ये यहाँ पर जो है जिलेटिनस कवरिंग से अटैच्ड रहती हैं और जब ये बर्स्ट होता है तो ये जो जेम्यूल होते हैं या इंटरनल बडिंग है वो वहाँ पर बाहर से, अ, प्रोजेक्टेड होके नए स्पॉन्जेस को डेवलप करती हैं, ठीक है। कई बुक्स में आपको जेम्यूल फॉर्मेशन अलग से भी एसेक्सुअल का टाइप मिलेगा, लेकिन देखा जाए तो ये एंडोजिनस बडिंग का ही टाइप है। अब हम बात कर लेते हैं जू स्पोर्स की। जू स्पोर एक माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर है जो कि, अ, जो एक तरीके से स्पोर फॉर्मेशन ही हम बोल सकते हैं, और ये वो स्पोर होते हैं जो कि मोटाइल होते हैं। इनमें मोटिलिटी क्यों होती है? क्योंकि इनके अंदर फ्लैजेला होता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे क्लेमाइडोमोनास, क्लेमाइडोमोनास का मैं आपको यहाँ पर एग्जाम्पल बताऊँ कि जैसे आपका क्लेमाइडोमोनास है, है ना, ये क्लेमाइडोमोनास की बॉडी में ऐसे छोटे-छोटे जो है ये आपके स्पोर्स बाहर निकल गए, ठीक है। अब ये जो स्पोर्स बाहर निकले हैं इनके अंदर हमें छोटे से ये आपके ये फ्लैजेला दिखाई दे रहे हैं, तो ये कहलाएगा आपका ये फ्लैजेला। वो जो होंगे इसको मोटिलिटी प्रोवाइड करेंगे लोकोमोशन के लिए, ठीक है। तो ये जो कहलाएगा कि ये जो जू स्पोर्स बन रहे हैं ये मोटाइल स्ट्रक्चर है, और जू स्पोर्स जो होते हैं वो मोटिलिटी लिए हुए रहते हैं, या तो उनमें फ्लैजेला होते हैं या सीलिया प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और इसका अच्छा एग्जाम्पल है क्लेमाइडोमोनास और एल्बुगो। अब हम बात कर लेते हैं कोनिडिया फॉर्मेशन की। कोनिडिया फॉर्मेशन के अंदर जो है जो स्फेरिकल स्ट्रक्चर बनती है वो नॉन मोटाइल बनती है। जू स्पोर और कोनिडिया में यहाँ पर ये दो, ये एक बहुत बड़ा डिफरेंस है कि कोनिडिया जो होगा वो नॉन मोटाइल स्ट्रक्चर है। जैसे पेनिसिलियम की अगर हम देखें तो जो हाइफा होता है, हाइफा के अंदर इस तरीके से फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होते हैं और उनकी जो टिप वाली सेल्स है वो इस तरीके से कंटिन्यू जो है सेल्स बनाती जाती है और हर सेल जो है एक कोनिडिया को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। ईच कोनी और हर कोनिडिया, ये सब क्या है, ये बहुत सारे, मतलब पहले क्या हुआ, एक सेल बनी, फिर उससे दूसरी सेल, दूसरी सेल, तीसरी सेल, इस तरीके से कोनिडिया फॉर्मेशन प्रोसीड होता रहता है। और ये हर कोनिडिया जो होगा वो जर्मिनेट होके उस फंगल हाइफा को डेवलप करेगा। तो इसके सबसे अच्छा एग्जाम्पल है जैसे पेनिसिलिन और आपका एस्परजिलस। फंगस में जनरली कोनिडिया फॉर्मेशन आपको ज्यादा देखने को मिलता है। फ्रेगमेंटेशन, फ्रेगमेंटेशन वर्ड क्या कह रहा है, फ्रेगमेंट होना, टूटना, ठीक है। तो यहाँ पर वही डेफिनेशन है कि कोई भी organism, an organism split into fragments, कोई भी ऑर्गेनिज्म है जो अगर वो स्प्लिट हो जाता है तो वो नया ऑर्गेनिज्म जो है डेवलप कर लेगा, ठीक है। तो यहाँ पर an organism split into fragment, each of these fragment developed into mature और फुल्ली ग्रोन इंडिविजुअल, ओके। जैसे आपका स्पायरोगारा, मुझे लगता है हर बच्चे को याद होता है इसमें, और म्यूकर और राइजोपस भी नए एग्जाम्पल्स मैंने ऐड करने की इसमें कोशिश की है, ठीक है। तो यहाँ जो राइ-, स्पायरोगारा होता है, स्पायरोगारा में अगर फ्रेगमेंटेशन नेचुरली मिल जाए, ठीक है, तो वहाँ पर क्या हो जाता है कि हर पार्ट डेवलप होके नया जो है स्पायरोगारा डेवलप कर लेता है। Now come to the next asexual reproduction, that is the regeneration. Regeneration इसके मतलब होता है कि रीजनरेट हो जाना, यानी कि कोई लिविंग सिस्टम रीजनरेट हो जाता है। डेफिनेशन पहले समझ लेते हैं, रिप्लेसमेंट, रिपेयर और restoration of the lost और damage part of the organism, यानी कि किसी ऑर्गेनिज्म का कोई पार्ट टूट गया है तो वो नए पार्ट में डेवलप हो जाता है। एक्चुअली कुछ कंट्रोवर्सीज हैं कि अगर यहाँ पर जो है रीजनरेशन जैसे प्लेनेरिया, तो प्लेनेरिया में हमने देखा है कि प्लेनेरिया का इस तरीके से एग्जाम्पल होता है, है ना, ये इसका एग्जाम्पल है प्लेनेरिया का, ये इसका, हाँ। अब ये प्लेनेरिया को क-, जो है इस तरीके से अगर हम काट दें तो ये हर पार्ट जो है नया प्लेनेरिया या फ्लैटवर्म डेवलप कर लेता है। लेकिन कई जो है प्लेनेरिया, सॉरी, जो रीजनरेशन और फ्रेगमेंटेशन में कंफ्यूज हो जाते हैं। जनरली जो फ्रेगमेंटेशन होता है वो आपका एल्गी और आपके फंजाई के रेफरेंस में दिया जाता है, लेकिन जो रीजनरेशन है वो एनिमल के रेफरेंस में दिया जाता है, ठीक है। जो आपका रीजनरेशन है वो एनिमल्स के रेफरेंस में दिया जाता है। तो आप फ्रेगमेंटेशन में हमेशा जो पढ़ोगे वो आपको म्यूकर, राइजोपस, स्पायरोगारा इस तरीके के एल्गी और फंगाई के एग्जाम्पल मिलेंगे, ठीक है। लेकिन क्योंकि कई लोग फंगस को एनिमल में भी काउंट करते हैं और प्लांट में भी, लेकिन यहाँ पर हम जनरली आपको, अ, जो है एल्गी के अगर हम देखें तो उसके एग्जाम्पल्स आपको काफी मिलते हैं। फंगस के भी इंक्लूड किए गए हैं, लेकिन एल्गी को प्रायोरिटी दी गई है, लेकिन रीजनरेशन में एनिमल्स को प्रायोरिटी दी गई है। इसलिए ध्यान रखिएगा कि जो रीजनरेशन है उसमें हम बोलते हैं कि लॉस पार्ट वापस आ जाता है, लेकिन साथ-साथ एनिमल भी इस पार्ट से भी डेवलप होगा, इस पार्ट से भी और इस पार्ट से भी, ठीक है। तो वो एनिमल के रेफरेंस में दिया जाता है। इसको आप कंपेयर कर सकते हैं, घर में जो आपकी लिजार्ड होती है उसकी टेल अगर कट जा, अ, छूट जाती है तो वो वापस रीजनरेट हो जाती है, लेकिन वो जो टेल है वो नया पार्ट नहीं बनाती है। क्यों? क्योंकि जैसे जैसे लिविंग सिस्टम डेवलप हुआ है उसमें रीजनरेशन कम होता गया है, ठीक है।
तो इसके एक अच्छा एग्जाम्पल है that is a planaria, echinoderms and coelenterates में जैसे हाइड्रा है। स्पोरुलेशन, स्पोरुलेशन के अंदर होता क्या है, ये एक्चुअली अनफेवरेबल कंडीशन को पास करने का एक तरीका है। इसमें कोई भी लिविंग सिस्टम जब अनफेवरेबल कंडीशन में होता है तो वो अपने चारों तरफ एक सिस्ट बना लेता है। अनफेवरेबल कंडीशन मतलब कि ना ढंग से पानी है ना फूड की अवेलेबिलिटी है। अब यहाँ पर जब ये सिस्ट बना लेता है और यहाँ पर ये कंटिन्यूअसली डिवाइड करना शुरू कर देता है, ठीक है। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है जैसे अमीबा, है ना। अब ये यहाँ पर ये सिस्ट बना लेगा और ये मल्टीपल डिवाइड करेगा। जैसे ही फेवरेबल कंडीशंस आएंगी, इन फेवरेबल कंडीशंस में ये सिस्ट जो है पानी के एब्जॉर्प्शन को करके बर्स्ट हो जाती है, then it will release the multiple numbers of the amoebulae, okay, यानी कि डॉटर्स अमीबाज जो है वो रिलीज कर दिए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा स्पोरुलेशन वाला पार्ट कंप्लीट होता है, यानी कि हमारा एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन वाला पार्ट कंप्लीट होता है। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, अब, अ, सॉरी, इसके बाद हम डिस्कस करेंगे वेजिटेटिव प्रोपोगेशन जो कि प्लांट के अंदर का एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है। होप आपने लेक्चर एंजॉय किया होगा। कोई भी डाउट है आप कमेंट सेक्शन में पूछिए, otherwise please like share and subscribe. Thank you.